हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं आपका फ्रेंड्स सतेंद्र अपने यूट्यूब चैनल सतेंद्फोर्यू पे आपका सौगत करता हूँ तो इस्टूडरेंड जैसा कि हम लोग बाल मनोविज्ञान की उपर अध्यन कर रहे थे और जश्ट हम लोग ने बेसिक वीडियो जो होते हैं वो मैंने अपनोट किये यूट्यूब पे तो प्लीस एक बार सतेंद्फोर्य उपर आप विजिट करें तो जीन पे आजे लेव बाइगोस के उपर आपको वीडियो देखने को मिलेगा और उसके बाद जो वल लाइनर पॉइंट जो होते हैं जो यूपी एक्जाम के लिए इंपर्टन है टीचर के लिए वो मैंने अपनोट किये और आज का हमारा वीडियो बहुत मैंने ज्यादा बड़ा नहीं रखा है और बेसिक चेप्टर आपका है ये जिसको हम लोग बाल विकास के सिध्धान क्या होते हैं कितने सारे दिएगा हैं उसको समझेंगे हम लोग तो आज का लेक्चर हमारा जो होगा बाल विकास के सिध्धान जो बताएगा हैं उन पर हम लोग डिस्कुसन करेंगे और जो नेक्स लेक्चर आएगा उस पर हम लोग अभिवर्दी और इन दोनों इस अब्धों पर चर्चा करेंगे तो आज का हमारा लेक्चर बाल विकास के सिधान चलिए अब दिखीगा बाल मनुविज्यान में जो सिधान दीए गए हैं उस में आप देखीए कर पहला सिधान देखीगा सततता का नियम या निरंतरता का नियम यानि कि बालक का विकास सतत रूप में या निरंतर रूप में आगे बढ़ता रहता है वो निरंतर चलता रहता है आपका ठीक है दियान में रखेंगे स्टार्टिंग के कुछ वर्थों में अगर आप लोग देखेंगे जो विकास जो होता है वो तीव गती से होता है और कुछ समयवाद तीन बर्स के बाद जो होता है उसके विकास में या वृद्धी में थोड़ी कमी आती है ठीक है तब भी हम लोग जब भी बोलते हैं कि विकास जो होता है जीवन पर चलता है सतत रूप में नरंतरता के नियम पर आगे बढ़ता है ठीक है यह पहला पॉइंट आप ध्यान रखेगा और यहां पर एक स्टेट्मेंट देखिएगा उपर लिखा हुआ है क्रो एंड क्रो के अनुसार यह बहुत एक्जाम में पूछा जाता है कि किस ने बालकों की बीसवी सताब्दी बालकों की अवस्था बताया तो क्रो एंड क्रो ने ऐसा बोला था ठीक है बहुत इंपोर्टेंट है ध्यान रखेंगे यह स्टेट्मेंट चलिए अब हम लोग दूसरा सिद्धान बोलते हैं विकास की विभिन गती का सिद्धान विकास की विभिन गती यानि कि जो डेवलपमेंट होता है उसकी गती जो हमेंसा एक सी नहहीं होती है ठीक है ध्यान रेखेंगे तो गती जो होती है वह एक सी नहीं होती कभी जाता तो कभी कम इस तरीके से देखी मैन गती और जो भिकास की सिद्धान को आप देख लिकर आधान हो तो इन डिकास कुए Цिछ tha की कि फालो करता है तीन निअग में यहां पर हमारे में आते है कर विकास दिसा का सिजधान. यहां से लिए एक क्वेस्शन निकलता है जब बालकraction जन्म होता है तो जन्म के सामें शूरें ध्यान रखीगा उसका सड़क होता है काफी भारी होता है तो यह चौध hyper point में दिखएगा विकास की दिसा का सिद्धांत यह बोल रहा है ऐह कि आपके सामने यह है बालक अगर बालक का विकास सिर से पैर की तरफ अगर आपको देखने को मिले यानि कि पहले सिर के अंगों का विकास होगा फिर उसके आसपाद जो भी अंग आएंगे वो विकास होगे और सिर से पैर की तरफ देखने को मिले तो उस सवस्था को हम लोग मस्त का धोमुखी बोलते हैं आया हुआ है कि अगर बालक का विकास सिर से पैर की तरफ होता है या उपर से नीचे की ओर होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं तो मस्त का धोमुखी ठीक है यह विकास की दिसा का सिध्धान्त है अगर बालक का विकास जो अगर मद्ध भाग से सुरू हो मद्ध भाग का अर्थ ही यह है कि बच्चे की जो रीड की हड़ी होती है जिसके आप लोग इस्पाइनल बोलते हैं रीड की हड़ी जो 20 से जाती है आपकी कसे रुकू अगर बालक का विकास लोग विक्सित होरह और इसके फास पास आने वाले जो अंग जो होते हैं अग्साम में आया हुआ है कि यदि बालक का विकास मद्ध भाग से होकर उसकी हिर्दे चेस के होकर बाहर की हो는, हाथ, पैर, हात, पैर, नहीं हो 것ynı जोग अग्सित हैं मुखी और जबकि सिर से पैर की तरफ हो तो उसको मस्त का दो मुखी बोलते हैं इंपॉर्टेंट है यह वाला ध्यान रखेंगे चलिए अब बालकों के विकास से संबंदित पांशों प्रिंस्पल आप लोग देख रहे हो मुश्ट इंपॉर्टेंट एकी करण का सिध्धान या प्रिंस्पल आफ इंटी क्रेशन पढ़ते हैं हम लोग इस सिध्धान के अनुसार बालक पहले संपूर अंगों को और फिर अंग के भागों को चलाना सीखता है यानि कि पहले संप्लीट बॉड़ी या संपूर अंग औ से यहान्य सब्धान को आफ पहले हात को एक साथ चलाना सीखता है यानि partisan संपूर अंग हाथ को और फिर उसके उप अंग नंग को और फिर बाद में हात औंगलियों को एक साथ चलाना सीख लेता है जब अंगल एक साथ सभी अंगल एक साथ काम करेंगे तो उसको हम लोग एक ही करना का सिद्धान बोलते हैं बहुत इंपोर्टेंट है ये वाला प्रिंसिपल दियार रखीएगा चली आंगल नेंश्पएगा चली चली च्छटा प्रिंसिपल देख़ी है परस्पर संबंध का सिद्धान बाल बिकास से संबंधित ये बोलता है कि मैं अगर आप से बोलूँ कि बालक के बिकास में सिर्फ ग्रोथ या वृद्making नहीं होती उसका मानसिक विकास भी होना चाहिए उसका समविगात्मक विकास भी होना चाहिए उसका जिस सोसाइटी में रह रहा हो सामाजिक विकास भी होना चाहिए उसका सैच्छिक विकास भी होना चाहिए जब सभी के सभी उसका संस्कृति भासा विकास भी होना चाहिए, जहां पर वो रह रहा है, जब सभी के सभी अंग या सभी के संबंधी पार्ट जो होते हैं, मिलकर इंट्रेक्शन के द्वारे डेवलप्मेंट करते हैं, जैसे कि ये लिखा हुआ है, ये डाइग्राम बना हुआ है, कि इसमें आपका समविगात्मक डेवलप्मेंट भी आजाएगा, जिसे एमोशनल डेवलप्मेंट, मैंटल डेवलप्मेंट भी आजाएगा, सारेविक विकास भी आजाएगा, इंटेलिजेंस डेवलप्मेंट या बुद्धी का विकास भी आजाएगा, जब सभी भाग मिलकर एक इ पर संबंद के विकास का सिध्धान ओके चलिए अब देखेगा सात्वा क्या बोल रहा है व्यक्तिक विभनताओं का सिध्धान का अर्थ यह है कि हर इंसान चाहिए रामो स्याम हूं अपने आप में व्यक्तिक तुरूप से अलग-अलग है और सभी का है डवलप्मेंट जो होता है अगर मानम जगत में हूं मानम जगत में हम लोग हैं तो हमें पता है कि irm प्जिश्व अबस्ता फिर बाल अबस्ता फिर किसोर अबस्ता फिर आपको आगे ची जन्रेसं आए कि इस पैटन को सभी को फॉलो करना है लेकिन हर कोई व्यक्ति अपने तो उनका डेवलोपमेंट होगा अलग-अलग तरीके से होगा चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो ध्यान रखेएगा व्यक्तिकर विभिन्नता सभी में होती है ध्यान रखेंगे अब अगला है आपका समान पृतिमान का सिध्धान समान पृतिमान का सिध्धान यह है कि हम लोग मानब जगत में अगर मैं बोलू चीटी जगत या हाती जगत तो हाती जगत जो होगा वो उसका डेवलोपमेंट उस जगत में होगा जबकि चीटी जगत है तो उसका डेवलोपमेंट उस जगत में होगा जबकि हम लोग मानब ज प्रिंसिपल करना पड़ता है हमें अच्छी से बता है कि मानब जगत में सभी का जो डेवलप्मेंट होगा एक ही पैटर्न के थेट होता है ऐसा तो है निए कि हमारे डेवलप्मेंट चीटी जगत जैसा होने लगे यहां ती जगत से नहीं लगे हम लोग मानब जगत में हैं तो हमारा पैटर्न जो होगा डेवलप्मेंट का वो यूनिफॉर्म पैटर्न या समान प्रितिमान के सिब धान को फॉलो करेगा ओके चलिए नव प्रिंसिपल देखते हैं हम लोग सामान एवं विसिष्ट क्रियाओं का सिद्धान कहने का मतलब यह यह कोई भी बालक हो पह विञास सिखाने के लिए वो सामान है पहले हलके काम करेगा फिर थोड़े से डिफ्यकल्ट आस की और बढ़ देखेंगे और दसवा देखेंगे वन सानुक्रम वेवातावरन की अनतावरन का सिद्धान और विस्सी बात है किसी वी बालक का जो होता है बुद्वर्त ने तो कहा भी है किसी भी वेक्ति का विकास या बालक का विकास उसका वनसानुग्रम और वाता वर्ण का प्रोड़क्ट होता है यानि कि एक पर आपका सोसाइटी जोगी वातावरन का पार्ट है और जैनेटिक्स आपका है यह दूनु यह मिलके बालक के डेपलोप्मेंट को आगे बढ़ाते हैं वह बात है कि हम लोग वातावरन पर जादा महत्व देंगे ऐसा होता है यह बातावरन जैसा होगा वह वैसे ही सीखेगा अब जैस इस तरीके से बोलने हैं तो यानि कि जैसा हमारे आसपास होगा पैटर्न वातावरन उसको देखके बालक सीखता है जैसी भासा बोली आएगी वैसी वह सीखेगा जैसी वहां का संस्कृती है खान पहन है रहन सैन है कैसे कपड़े पहनते हैं इस सभी का प्रभाव देखने क अच्रहोन को मिलता है ठीक है एक प्रिंस्पल हो गए एक प्रिंस्पल और मैं यहां पर एड़ करूंगा कि यहां पर चक्राकार प्रकति का नियम भी काम ड़ेता है चक्राकार या लौ Fox dot या Law of वर्तुलाकार वर्तुलाकार तो होता है spiral आपने spiral वाले register यूज़ करें तो इस्परिंग की तरह लगे रहते हैं उसको वर्तुलाकार या spiral कहते हैं तो यह Law of चक्राकार का सिद्धान या Law of Spiral कहता है कि बालक का विकास कभी भी इस तरीके का नहीं होता सामानता हम अधिगम कर रहे हैं समय हो लग रहा है तो लेकिन कोई भी ट्रेन जो है एक रेखी रूप से इस गती से आगे नहीं बढ़ती या किसी भी बालक का विकास एक गारी के सामान चला जा रहा है चला जा रहा है रूप ही नहीं रहा है मनों विग्यान में या सामानता हम देखते हैं कि हर इंसान में चाए बालक हो चाए वैक्ती हो उसमें कुछ उतार और चड़ाव देखने को मिलते हैं जिससे हम लोग उतार और चड़ाव चड़ाव यानि की ऊपर जाना इस तरीके से और गिराव यानि की इस तरीके से यानि क उसका pattern जो होगा आपका spring या spiral या वर्तुला कार के रूप में होगा क्योंकि linear अगर हम बनाएंगे तो यह train चली जा रही है कौन सी train है जिसमें break ना लगे कौन सा व्यक्ति उसकी life में break ना लगे break का मतलब यह है कि up and down उतार और चड़ाव सब देखने को मिलता है इसलिए सामानता जो बालकों का विकास है एक spiral रूप में आगे बढ़ता है ना कि आपका रेखी रूप में देखेगा इस तरीके से बढ़ेगा आपका ठीक है इस तरीके से इसमें आपके अधिगम के दोनों कर्व आपको देखने को मिलेंगे ठीक है और नतोधर और नतोधर यहां तक मैंने आपको बताया यह आज का सिंपल सा बिसिक लेक्चर था कहीं भी कोई भी प्राबलम आकर आपके होई है तो प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताये अगर थोड़ा सा भी ठीक है तो सेर कर दीजेगा जैसा भी लगे आप कमेंट ज़रूर करें ठीक है हमारे लिए पुनरबलन मोटी विशन का काम करेगी तो जरूर रियक्ट करें पसंद आजाए तो share कर दीजेगा जैसा कि मैंने आपसे बूला था कि चैलिड अप्लोप्मेंट मुझे कराना है और इसके बाद आपका सपोर्ट बहुत माइने रखता है जनरल स्टेडी में आपको मैं हिस्ट्री कॉंस्टिट्यूशन एंड पॉलिटी एकनॉमिक्स करेंट अफ्फेर नेशनल एंटरनेशनल बोथ सेक्च्ट्वल एंड अनलिसिस के साथ आयट एंड कल्चर निभंध सभी को मैं आपको कवर कराऊंगा जल्दी चैनल जैसे स्टार्ट किया है तो इसको प्लीज सपोर्ट करें मैं सतेंद्र यूट्यूटीब चैनल सतेंद्र फोर यू से जांसी से जल्दी ही आप लोगो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे यह एक इंटूडेक्शन जल्दी ही मिलेंगे हम लोग सैंक्यू वावाई धन्यवाद